उस दिना तो मी यते मौसम कारण आई-फ्लू कंजेक्टिविटीज दे मामले वद रें इसनों वेके सहत विपाग ने सावदानी वजों एडवाईजरी भी जारे कीती है ना सर्फ हस्पताला सगो सेवल डिस्पेंसरियाच भी मामले वद रें उते ही PGI एडवांस आई सेंटर दे HOD डाक्टर SS पांडव दी मनियता तेंदनाच वाईरल दे केस वद रें बुदवार OPD जा आई-फ्लू दे प्या केस आई जिस वटे अते बच्चे दो में शामर सा डाक्टरा दी मनियता हर सीजन चेहे केस से वेखे जान देनी अते कबरा उन दी लोड नहीं है चार तो पांचे दिना चेहे वाईरल ठीक हो जान दा है डाक्टरा मताबक तेज गर्मी तो बाद मी पैंड नाड मौसम चे तेजी नाड बदला होंदा है मौसम चे हवा दे नाड पर दूशन अते नमी कारन फंगल इंफेक्शन दियां समस्या माँ पैदा होंदियाने इस चे सबतो ज्यादा अक्खा नाड जुडियां दिखता परिशान कर दियाने फंगल इंफेक्शन वदन नाड अक्खा दा ख्याल रखना बेहद जुरूरी होंदा है आई फ्लू होंदे जल्द दर्दते लाल पन वर्गियां परशानियां होंदियाने इस वमारी दा कारन अलर्जी रियक्शन है कई मामलियां चे बैक्टीरिया दी इंफेक्शन होंदा भी हो साकती है ज्यादा तर इस दी शुरुवात एक अक्ख तो हुंदी है कुर समय बाद दूजी ची भी आ जान दी है आई फ्लू आम तोरते खुद ठीक हो जाना है पर इस दोरान अक्खानों साफ रखना बहुत जरूरी है आई फ्लू दे लच्छन आते बचा अक्खा लाल होना, जलन होना, पलकां ते पीला आते चिपचिपा, तरल जाम जाना अक्खां चे चुपन ते सो जाऊना, अक्खां चे खार्शोना, आते पानी होना वार वार अक्खानों हाथ ना लाओ, अते साफ पानी नाल तो नदे रहो साफ करन लई, टीशू पेपर याँ साफ कपड़े दा इस्तमाल, मरीज लई, आई कंटेक्ट बनाऊन तो बचो टीवी मुबाइल तो दूरी बना के रखो, फलू होनते अक्खांते काड़ा चश्मा लाके रखो, डाक्टर कोड जरूर जाओ